Booksthatspeak में आप सभी का स्वागत है। प्रिया बुआ के बच्चे का पहला जन्मदिन है। किसी को coffee चाहिए, किसी को चाय, तो किसी को कुछ और। दादाजी समझ नहीं पा रहे हैं कि वो कौन सी चीज कितने कप बनाए। तारा उनकी मदद करने का एक सूझबूझ भरा तरीका खोजती है। सुनते हैं कहानी, आप क्या पिएंगे? Original story what would you like to drink by Pratham Books. कहानी लिखी है Anand Janardhan, चित्रांकन Ayesha Punjabi, हिंदी में अनुवाद Dr Amardeep. कहानी का वाचन Asawari Doshi. आज प्रिया बुआ के बच्चे का जन्मदिन है और घर मेहमानों से भरा हुआ है। एक, दो, तीन, पन, पंद्रह, सोलह, उफ, ये मुझसे नहीं होगा, तारा ने परेशान होकर कहा। दादा coffee, चाय और शरबत बनाने वाले हैं। वे मेहमानों से पूछते हैं कि वे क्या पीना पसंद करेंगे। मुन्ना को भूख लगी है, उसके लिए दूध, प्रिया बुआ चिल्लाई। मेरे लिए चाय, अमित ने आग्रहपूर्वक कहा। मेरे लिए कड़क फिल्टर coffee, इंदिरा दादी बोली। coffee, चाय और दूध के लिए इतनी सारी फरमाइशें, मैं इन सबको याद नहीं रख सकता। हम्म, दादा ने गहरी सांस लेते हुए कहा। मैं आपकी मदद करती हूं, तारा ने कहा। क्यों ना हम एक ऐसी सूची बना ले। मैं सबसे पूछूंगी कि वे क्या पीना चाहते हैं और सही खाने में छोटा सा निशान लगा दूंगी। खाना यानी चौकट में, तारा ने कहा। तारा ने आगे कहा, फिर हर चीज के लिए सही का निशान जोड़ते जाएंगे ताकि पता चल सके कि हर एक के कितने कप बनाने हैं। फिर तारा ने चार कॉलम बनाए, चाय, coffee, शरबत और दूध, और वो घर आए मेहमानों से हर एक को पूछती गई कि आप क्या पीना पसंद करेंगे। और फिर तारा ने चाय, coffee, शरबत या दूध ये कॉलम के नीचे सही का निशान जोड़ा। बहुत अच्छा काम किया तुमने, पापा ने शाबाशी दी। तुम्हारे लिए खास बादाम वाला दूध तारा बेटी, दादा ने कहा। तारा ने एक सूची बनाई कि हर एक मेहमान क्या पीना चाहते हैं। क्या आप पता लगा सकते हैं कि कितने लोगों ने चाय, coffee, शरबत या दूध पिया? सभी पेय को जोड़े और पता लगाए कि दादाजी और तारा ने मिलकर कितने लोगों के लिए चीजें बनाई।
तो कैसी लगी ये अलग कहानी जिसमें आप गिनती भी सीख रहे हैं और आपके घर के लोगों की मदद भी कर रहे हैं? तो ऐसी और कहानियां सुनने के लिए booksthatspeak इस चैनल पर ज़रूर आइएगा, YouTube पर और अलग अलग पॉडकास्टिंग चैनल्स पर। Website है www.booksthatspeak.com। मिलते हैं अगली कहानी में। बाय बाय, शुक्रिया।